तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे पास ये एक अस्तर वाला सूट है, ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है, इसको तो रखता है साइड में, क्योंकि आज की वीडियो का जो मेन हमारा मकसद है वो है अस्तर वाले सूट में गुम तरीके से किस प्रकार से आप जिप या फिर चैन लगा सकते हो। तो दोस्तों ये इसका जो पीछे वाला पल्ला है आप देख सकते हो, ये इसका अस्तर है और इसका मेन फैब्रिक है, इसको मैंने इस प्रकार से रखा हुआ है। जब भी कभी आपने अस्तर वाले सूट में चैन लगानी है तो आपको आज जिस तरह से मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप गुम तरीके से चैन लगा सकते हो। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, इसमें मैंने दो निशान लगा रखे हैं और ये जो निशान लगा रखे हैं मैंने दोस्तों, ये लगा रखे हैं मैंने केवल अस्तर में। तो आप केवल अस्तर को ही उठाना है आपको। देखिए ये जो कट होता है दोस्तों, ये कट का मतलब होता है कि यहाँ तक हमारे चाक यानी स्लिट्स बनेंगे। तो ये निशान मैंने केवल इसलिए लगा रखा है। तो जब भी कभी आपने चैन लगानी है, हमेशा एक चीज़ आपको याद रखनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप गला कितना भी रख सकते हो, आपका दो इंच, चार इंच, पाँच इंच, छः इंच जितना भी गला रखना हो, लेकिन जो चैन है, चैन आपकी 18 इंच से नीचे नहीं आनी चाहिए। अगर ज़्यादा नीचे चैन चली जाती है तो फिटिंग में प्रॉब्लम होती और ज़्यादा लंबी नीचे चैन अच्छी भी नहीं लगती। तो इसमें फ़िलहाल दोस्तों जो गला बनेगा वो बनेगा साढ़े सात इंच का। तो ये देखिए इस जगह से मैं गले की कटिंग कर रहा हूँ साढ़े सात पे, ये देखें ये साढ़े सात इंच गले का निशान लगा दिया है मैंने। और गले की जो मैंने चौड़ाई रखनी वो रखनी है पौने तीन इंच। बाकी हर किसी की अपनी चॉइस है, तीन इंच भी रख सकते हो, सवा तीन भी रख सकते हो, लेकिन जनरली एक जो मीडियम साइज़ होता है तीन सवा तीन इंच के करीब होता है। तो ये देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने निशान लगा लिया है। गला भी इसमें मैंने बिल्कुल राउंड बनाना है, गोल गला। ये देखिए अब पहले मैं गले की कटिंग करूँगा। अब इसके बाद दोस्तों बिल्कुल सेंटर में, ये जो सेंटर आपको दिख रहा है ना अस्तर का, इसमें आपको बिल्कुल सेंटर में कट लगाना है। कट कहाँ तक लगाना है? कट आपको लगाना है देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, जहाँ तक आपका अट्ठारह इंच आ रहा है, अट्ठारह इंच से नीचे आपको चैन नहीं लगानी। अब दोस्तों बिल्कुल सेंटर से आपको इसमें कट लगाना है, इस प्रकार से देखें ये मैंने कट लगा दिया है। तो दोस्तों ये तो है इसका अस्तर, ठीक है, इस प्रकार से आप देख सकते हो। अब इसमें मेरा कहने का मतलब ये है कि चैन आपकी कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, लेकिन आपको जो लगानी है केवल अट्ठारह इंच तक ही लगानी है। ये देखिए बाकी की जो बड़ी चैन मैंने ली है ऊपर से ये निकल जाएगी, तो अट्ठारह इंच के दायरे में हमारी चैन आ जाएगी। चैन को लगाने का तरीका बहुत ही आसान है, आपको उठाना है मेन फैब्रिक, ये जिसका मेन फैब्रिक है ना ये वाला, इसको उठा लें। ये देखिए इसको रखना है आपने इस प्रकार से बिल्कुल सीधा, ठीक है, ये इसका सीधा वाला हिस्सा है। अब फ्रेंड्स इसको क्या करना है आपको, अब आपको उठाना है इसका अस्तर, ये इसका अस्तर है। अस्तर को आपने इसे इस प्रकार से रखना है बिल्कुल सेंटर में, ये देखिए बिल्कुल सेंटर में रखेंगे इसको। आपको करना क्या है, आपको बस एक बहुत आसान सा काम करना है। ये जो मैंने कट लगा रखा है ना इसका बिल्कुल सेंटर में अस्तर में ये वाला, इस कट के ऊपर आपको लगानी है सिलाई। सिलाई आपको कैसे लगानी है, इस साइड से कट में मिला लें ताकि कहीं से कपड़ा छोटा बड़ा ना हो। ये देखिए ये जो कट होते हैं इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि हमारा जो कट है बिल्कुल बराबर है या नहीं। तो इसको सबको मिलाने के बाद आपको क्या करना है, आपको जो सिलाई लगानी है फ्रेंड्स यहाँ से स्टार्ट करनी है। देखें ये जो अस्तर है ना इसका, ये वाला अस्तर के ऊपर आपको सिलाई लगानी इस तरह से, थोड़ा थोड़ा मार्जिन लेना, ज़्यादा मार्जिन नहीं लेना।
आधा इंच से भी कम मार्जिन आपको लेना है। और यहाँ पर जब आप नीचे आ जाते हो तो यहाँ पर आपको ट्रायंगल बनाना, छोट मतलब एक कॉर्नर बनाना है इस प्रकार से देखें, ठीक है। और इसे वापस आपने इस प्रकार से ले जाना है। और ये सिलाई कैसे लगेगी उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह इसको मैंने सेट कर लिया है। और देखिए सिलाई आपको कैसे लगानी है इस चीज़ का बस आपको ध्यान रखना है। ऊपर से गला वाला सब बराबर हो, कहीं से छोटा बड़ा ना हो। बिल्कुल सेंटर इसको पकड़ लिया आपने, यहाँ से अस्तर को उसके साथ अटैच करते हुए ये देखिए यहाँ से सिलाई की मैं स्टार्टिंग करूँगा। अब इसको यहाँ से हमने वापस घुमा लेना है। नीचे आप देख सकते हो इसका जो ट्रायंगल वाला लुक है आपको इस प्रकार से नज़र आ रहा होगा, मैंने इसमें बना लिया है। अब इस सिलाई को मैंने यहाँ पे ख़त्म कर दिया है। अब बाकी का प्रोसीजर मैं आपको समझाता हूँ ले जाकर काउंटर पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद बिल्कुल बीचों बीच यानी कि सेंटर से आपको इसकी कटिंग करनी है मेन फैब्रिक की। और उसके साथ साथ आपको ये देखिए अस्तर वाला जो पार्ट है ना ये वाला, इसको भी कट करना है और बिल्कुल कॉर्नर पर जाके आपको यहाँ पर कट लगाना है। और ये जो कट आपको दोस्तों इतना लगाना है कि आपकी जो सिलाई है वो ना कट जाए, देखिए, ठीक है। अब इसके बाद आपको जो अगला काम क्या करना है ये देखिए, ये जो अस्तर वाला पार्ट है ना ये वाला, इस पर थोड़ी थोड़ी आपको नाखून से इस तरह से प्रेस कर लेनी है, क्योंकि अस्तर वाला हिस्सा चला जाएगा अंदर की तरफ। और इसके बाद दोस्तों ये देखिए अस्तर आपका अंदर चला गया और ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो आपको कुछ ऐसा लुक नज़र आएगा। अब ये जो कपड़ा है बिल्कुल फिक्स रहे, अपनी जगह से हिले ना, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको किनारे पर सिलाई लगानी है। यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करेंगे और इस सिलाई को हम इधर से निकाल देंगे। मैं आपको लेकर चलता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो अस्तर वाला जो नीचे से गला है उसकी तो हमने कटिंग कर रखी है और इसकी गले की कटिंग बाद में करेंगे। पहले ये जो सिलाई है इसको हम लगा लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगाएंगे आप इस तरह से। तो दोस्तों देखिए ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको इस अस्तर को अटैच करना है। जैसे हम नॉर्मल अस्तर अटैच करते हैं उसी प्रकार से आपको इस अस्तर को अटैच कर लेना है। तो सबसे पहले हम सिलाई लगाएंगे इस गले वाले हिस्से की। ये देखिए यहाँ से इसको पकड़ लिया यहाँ से और यहाँ से इस प्रकार से स्टिचिंग करेंगे। अब दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद आपको ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना ये वाला, इसकी आपको कटिंग करनी है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए अब चैन लगाने के लिए हमारा जो स्पेस है वो तैयार है, क्योंकि इधर से मैंने इस गले वाले हिस्से को अटैच कर लिया। बाकी का जो साइड का काम है उसको बाद में अटैच करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ चैन आपको लगानी कैसे, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर देखिए आपको एक्स्ट्रा पट्टी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि अस्तर ही इसके अंदर फोल्ड हो जाता है। अब आपको उठानी है चैन। तो चैन को दोस्तों आपने ऊपर निकालना है। ये देखिए नीचे आपको सिर्फ चैन इतनी ही रखनी है। ये जो उसका लॉक होता है ये लॉक आपका बस यहाँ तक आ सके, ये देखिए ठीक है, ये लॉक यहाँ तक आ जाए और अब देखिए दोस्तों, बिल्कुल कॉर्नर पर लॉक को ला के रखना है। अब ये चैन आपको इस तरीके से लगानी कि चैन बिल्कुल भी नज़र नहीं आए। उसके लिए आपको क्या करना है, एक तरफ से इस पट्टी को चैन के बिल्कुल बीच में आपको रखना है, ऊपर चढ़ाते हुए इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ से आपको केवल एक सिलाई लगानी है और एक सिलाई में ही आपकी चैन ये लग जाएगी। देखें कैसे, ये देखिए, इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान से रखना है आपको। ये जो बूट है ना इसका मशीन का, ये आपका चैन के ऊपर होना चाहिए इस प्रकार से, ठीक है। और देखिए सिलाई लगानी है आपको थोड़ा गैप देते हुए, पहली सिलाई किनारे पर लगाई थी, अब जो आपको सिलाई लगानी थोड़ा सा गैप दे के लगानी है, लगभग आधा इंच से भी कम। इस जगह पहुंचने के बाद दोस्तों ये देखिए, अब ये जो चैन है, चैन को आपने इस प्रकार से बिल्कुल उसके बराबर रखना है और यहाँ पर धीरे धीरे मशीन को चलाना है। एकदम से मशीन को नहीं चलाना क्योंकि नीचे इसमें वो लॉक होता है, लॉक के ऊपर सुई आपकी ना चढ़ जाए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये देखें तो दोस्तों, अब आपको जब इधर से चैन लगानी है तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। देखिए ये चैन बिल्कुल इसके बराबर रखनी है, ठीक है। ये देखिए इसके साथ रखें और बस एक हल्का सा आपको काम ये करना है कि जब आप चैन लगाओ तो पीछे से थोड़ा थोड़ा खींचते चलें इसको, हल्का हल्का देखें इस तरह से। तो दोस्तों आप देख सकते हो चैन तो हमारी लग चुकी है। ये देखिए चैन को आसानी से मैं आपको खोल के भी दिखा रहा हूँ, ठीक है। इस प्रकार से चैन हमारे पीछे वाले हिस्से में लग चुकी है और ये इसका अंदर से आप लुक देख सकते हो इस प्रकार से। अब दोस्तों मेन बात होती है ये, ये देखिए इसका गला है। अब इस चैन को आपने किस प्रकार से सेट करना है, क्योंकि जो बढ़ी हुई चैन होती है दोस्तों, सबसे पहले ये जो लॉक होता है ना इसका, इस लॉक को नीचे सरकाएं, ठीक है। इसको जैसे मैं नीचे सरका रहा हूँ आप देख सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद ये जो बढ़ी हुई चैन है इसको आपने यहाँ से कट कर देना है, ये देखें कट कर दिया मैंने। अब इसके बाद दोस्तों आपको लेनी है उरेब पट्टी, और उरेब पट्टी लेकर जैसे नॉर्मल गला बनाते हो उसी प्रकार से बनाना है। और उरेब पट्टी को कैसे लगाना है, क्योंकि दोस्तों इस जगह से थोड़ी सी हमको उरेब पट्टी बाहर की तरफ निकाल के रखनी होती है, वो मैं आपको बता देता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए उरेब पट्टी मैंने कटिंग कर ली है, आपको पता ही है नॉर्मल तरीके से इसको लगाना होता है। इसको डबल करा पहले उरेब पट्टी को, यहाँ से बिल्कुल बराबर रखा। ये देखिए दोस्तों, अब ये जो मैंने थोड़ी सी कपड़ा एक्स्ट्रा रखना उरेब पट्टी का, इसके पीछे कारण ये होता है, जब इसको मैं फोल्ड करके आपको दिखाता हूँ, देखें इस थोड़ा का थोड़ा सा पहले इसको हम यहाँ से कट करेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा मार्जिन होता है ना, ये ये नज़र नहीं आए नीचे तुरपाई में, तो इसको यहाँ से मैं कट कर लेता हूँ। और यहाँ पर आपको पहले लगानी है एक किनारे पे सिलाई। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस प्रकार से उरेब पट्टी मैंने लगा ली है। अब इसमें जब तुरपाई की जाएगी तो ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा ना ये वाला, इसको आपने अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऐसे इसको फोल्ड कर देना। ये देखिए ये उरेब पट्टी आपके अंदर चली जाएगी और इस प्रकार से देखिए अंदर जाने के बाद आपकी यहाँ पर तुरपाई हो जाएगी। और ये जो कपड़ा है इसको थोड़ा कम करना, ज़्यादा बड़ा इसको नहीं रखना। ये देखिए इस प्रकार से आपको फोल्ड कर लेना है और इसी प्रकार से आपको दूसरी तरफ भी उरेब पट्टी लगा लेनी है। उसको लगाने के बाद दोस्तों उरेब पट्टी को फिर इसका एक फाइनल लुक मैं आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों ये देखिए उरेब पट्टी मैंने लगा ली है। अब ये उरेब पट्टी आपकी इस प्रकार से अंदर चली जाएगी जब इसमें तुरपाई होगी। और ये देखिए चैन भी इसके अंदर आराम से हमने लगा ली है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि अस्तर वाले सूट में बिना कोई एक्स्ट्रा पट्टी लगाए हुए आप किस प्रकार से चैन लगा सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.